शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। भगवान विष्णु शांति रूप हैं, शेष शैया पर विराजमान हैं। उनकी नाभि से उत्पन्न कमल में स्थित ब्रह्मा सारे संसार की उत्पत्ति करते हैं। भगवान विश्व का आधार है। उनका शरीर मेघ के समान श्याम वर्ण है। जैसे आकाश ने सारी पृथ्वी को अपने आंचल में समेटा है, वैसे ही भगवान विष्णु भी सारी सृष्टि के पालक हैं। वे लक्ष्मी पति हैं। उनके नेत्र कमल के समान हैं। योगी जन उनका सदा ध्यान करते हैं। मैं उस विष्णु भगवान की वंदना करता हूँ जो संसार के सभी कष्टों का हरण करने वाले हैं। वे सभी लोकों के स्वामी हैं। radhe radhe. मेरे प्यारे बंधुओं, भाइयों, बहनों और माताओं, आज मेरी वीडियो का विषय रहेगा वैसाख मास की कथा का सोलहवां अध्याय। प्यारे बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें ताकि आप फेसबुक पर भी हमारे साथ जुड़ सकें। बंधुओं, वैसाख मास की कथा को जब भी सुने, पूरा सुने और पूरा सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान, जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। बंधुओं, वैसाख मास में अक्षय तृतीया के दिन वट वृक्ष के नीचे जल से भरा छोटा सा घड़ा, उस पर थोड़े से जौ, दही, दो फल और दक्षिणा रखें। दोस्तों, ये सब यम के निमित्त वैसाख मास में दिया जाता है। वैसाख मास में यदि आप अक्षय तृतीया पर यम के लिए ये सब देंगे तो आपको कोटि गुना पुण्य की प्राप्ति होगी। इस लॉकडाउन के समय आप क्षम नहीं है तो आप मानसिक रूप कर लेना, अपने मन में अक्षय वट वृक्ष को ध्यान करना और फिर सोचना कि आप वट वृक्ष को जल से सींच रहे हैं। फिर रोली से तिलक करना, मन से ही मोली का धागा चढ़ाना, फिर मन से ही सोचना कि आप वट वृक्ष पर पानी का घड़ा यम के निमित्त दे रहे हैं। फिर दही, जौ, फल और दक्षिणा दे रहे हैं। बंधुओं, ये सब आप अक्षय तृतीया पर जरूर करना। ऐसा करने से ही आपको वैसाख मास स्नान के पूर्ण फल की प्राप्ति होगी। और वैसाख मास में अक्षय तृतीया पर जो सूर्योदय से पहले गंगा जल पानी में मिलाकर स्नान करता है, उसके पहले किए हुए सभी बुरे कर्मों का नाश हो जाता है। पर स्त्री गामी पुरुष भी यदि वैसाख मास में अक्षय तृतीया पर सूर्योदय से पहले उठकर गंगा जल मिलाकर पानी में और गंगा जी का मन में ध्यान कर स्नान कर लेते हैं तो उनके भी सभी पाप खत्म हो जाते हैं, अर्थात उन्हें भी पापों से मुक्ति मिल जाती है। ये सब वैसाख मास माहात्म्य में आगे के अध्याय में बताया गया है, पर पुनः ये गलती कभी भी नहीं करनी, इस चीज का मन में दृढ़ निश्चय करना है। वैसाख मास में अक्षय तृतीया को छतरी, जूते का दान भी कर सको तो जरूर करना, वरना अगले साल वैसाख मास में ये दान जरूर करना। छतरी जूतों के दान का फल भी आपको अगले अध्याय में मालूम हो जाएगा। बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी माता की जय। सोलवां अध्याय यम कहने लगा कि ब्राह्मण, मेरा सर्वनाश हो गया। जिसका पद खंडन हो जाए उसका जीवन ही वृथा है। स्वामी सेवक की जिस कार्य पर नियुक्ति करे वह उस कार्य को ना कर सके तथा स्वामी का धन खाता रहे तो वह काठ का कीड़ा बनता है। अब मैं आपका कार्य नहीं कर सकता, क्योंकि राजा कीर्तिमान ने यह सब कर्म नष्ट कर दिया है। वैसाख मास के कर्तव्य धर्म का पालन करती है और अन्य धर्म के कार्य, पितरों का श्राद्ध, अग्निष्टोम, होम आदि यज्ञ, तीर्थ यात्रा तथा दूसरे शुभ कार्य छोड़ दिए हैं। योग, सांख्य, प्राणायाम करना, होम, स्वाध्याय सब कुछ छोड़कर अन्य प्रकार के पाप करके भी वैसाख मास में किए धर्मों के प्रभाव से वैकुंठ को चले जाते हैं। जो कोई शुभ कर्म करता है वही तो वैसाख धर्म से उनके सिवाय तीनों कुलों की अर्थात छब्बीस पीढ़ी का वैकुंठ वास हो जाता है। जो गति देवताओं को यज्ञ आदि करने से भी नहीं मिलती, अनेकों तीर्थों की यात्रा, यज्ञ, दान, तप, व्रत प्रयाग में मरने, रन में मरने या काशी में मरने से नहीं मिलती, वह वैसाख धर्म से सहज ही में मिल जाती है। ऐसा प्रतीत होता है कि वैकुंठ का कोई परिमाण नहीं जो इतने मनुष्यों से भी नहीं भरता। अब मेरा कार्य ना रहने से मैं राजा को अपने शत्रु मानता हूँ, क्योंकि राजा की आज्ञा से सभी मनुष्य वैसाख धर्म का पालन करते हैं। radhe radhe, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।